तो चलो देख लेते हैं कि वो वर्स क्या क्या है ये देखो ये क्या है आप जानते हो मैं बताती हूँ ये है इंडियन फ्लैग तो अब ये फ्लैग को अच्छे से देखो और बताओ कौन कौन सा कलर्स है यहाँ पे हाँ मैं बता दू पहले है सैफ्रोन फिर वाइट और फिर ग्रीन कलर्ड ओके और एक बात ये देखो फ्लैग के एकदम मीडल में वाइट कलर के अंदर कुछ विल जैसा है ना हाँ वो क्या है पता है आपको वो है अशो का चक्र ठीक है क्या है अशो का चक्र ओके तो मेरे साथ बोलो एफ फॉर फ्लैग एफ फ्लैग वेरी गुट अब ये देखो ये क्या है हाँ दिस इस आफ फिश ओके तो मुझे बताओ कि फीश कहां पे रहते हैं हाँ फिश तो वोटल पे रहते हैं हाँ ओके और आप फिश खाना पसंद करते हो ना हाँ ओके तो मेरे साथ प्श प्रीक मेरे साथ बोलो F for fish F for fish अब ये देखो ये क्या है हाँ, fans This is a fan तो ये fan तो हम लोगों की घर में है ना हाँ, सब की घर में होते है fans जब हम लोगों की बहुत ज़्यादा गर्मी लगते है तब हम लोग ये fan on करते है हाँ, तब गर्मी तो ये उगल वैनिश हो जाते है है ना, ओके तो मेरे साथ बोलो F for fan फिर से बोलो F for fan अब ये देखो ये क्या है हाँ, ये frog है वेरी गुट This is a frog आपको पता है frog एक ऐसी animal है जो की water पे भी रह सकते है और land पे भी रह सकते है हाँ, ओके तो frog हम लोग कब ज़्यादा देखते है बता सकते हो हाँ, rainy season में जब rain होते है न, तब बहुत ज़्यादा frogs देखने को मिलते है हाँ, ओके तो फिर मेरे साथ बोलो F for frog F for frog ओके तो आज हम लोग जो जो words सीखे उसको एक बार revise कर लेते है चलो F for flag F for flag F for क्या है, हाँ, fish F for fish अभी ये क्या है, हाँ, fan F for fan F for frog Very good So kids, you have to revise these words at home ओके तो आज के लिए इतना सा ही ओके फिर मिलेंगे बहुत जल्दी ओके बाई